ओम शांति। आज बाबा के 26 जून 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मुरली में बाबा दैवी मैनर्स सिखा रहे हैं। पवित्र बनना और बनाना, ये दैवी मैनर है जो बाबा के सिवाय कोई सिखा नहीं सकता। घर गृहस्थ में रहते पवित्र बनना है, ये शिक्षा सिवाय शिव बाबा के कोई दे नहीं सकता। बाबा बेहद का संन्यास सिखाते हैं। पवित्र बनने से बाकी सब मैनर्स स्वतः ही आ जाते हैं। हम जीवन मुक्ति में जाने की तैयारी कर रहे हैं। जीवन मुक्ति में बिना पवित्रता के जा नहीं सकते। गीत चला आज अंधेरे में है इंसान, सारी दुनिया घोर अंधियारे में है। जो बच्चे जितना ज्ञान को धारण करते हैं, बाबा को याद करते हैं, उतना अज्ञान अंधियारा मिटता जाता है। इसे ज्ञान का सुरमा भी कहा जाता है। वास्तव में ये ज्ञान अंजन है, कोई स्थूल सुरमे की बात नहीं है। कहते हैं ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। बाबा ही ज्ञान सागर, पतित पावन, आनंद का सागर है। बाबा कहते मैं जैसे अनलिमिटेड हूँ, सागर हूँ, मैं तुम बच्चों को अनलिमिटेड नहीं बना सकता, नहीं तो फिर ये खेल कैसे चलेगा। आप बच्चे अनलिमिटेड भी नहीं बनते हो, फॉर एवर भी नहीं बनते हो। जैसे मैं एवर प्योर हूँ, ऐसे तुम बच्चे प्योर तो बनते हो, लेकिन फॉर एवर नहीं बनते हो। बाबा बच्चों को जो योग सिखाते हैं, इससे आत्मा शुद्ध बनती जाती है। बाबा संगम युग पर आकर स्वयं कहते हैं, मैं परम धाम से आया हूँ, मुझे याद करो। कोई भी बाबा के इन महावाक्यों की कॉपी नहीं कर सकता कि मुझे याद करो, मैं परम धाम से आया हूँ, मैं गारंटी करता हूँ तुम्हें वापस लेके जाऊँगा। बाबा जब समझाते हैं तो कोई कोई ऐसे बच्चे हैं जो बाबा की बातों को नहीं समझ पाते, अजामिल जैसे हैं, अर्थात धारणा नहीं करते हैं। जब सटके लगते हैं तो कोई कपड़े बहुत मैले होते हैं, कोई फट जाते हैं। बाबा भी योग सिखाते हैं, लेकिन कोई कोई बच्चे याद के द्वारा धारणाओं को अच्छा नहीं बना पाते। फिर भी बाबा सावधान करते, मैं तुम्हारा बाप, टीचर, सतगुरु हूँ, मैं तुम्हें पतित से पावन बना देता हूँ, ये जादूगरी है।
बाबा को ही सौदागर कहते हैं, रत्नागर कहते हैं। यहाँ पर चरणों में गिरने की बात नहीं है। बाबा कहते हैं मैं तो खुद ही तुम बच्चों को नमस्ते करता हूँ। जब आत्मा मैली हो जाती है तो लक्ष्य सौंप देता हूँ कि मुझे याद करो। एक खिलौना दिखाते हैं सीता के सामने जब रावण आता है तो वो पीठ कर लेती है, राम आता है तो मुख कर लेती है। श्री कृष्ण जी का भी चित्र दिखाया, नरक को लात मार रहे हैं। आप बच्चे सदा बाबा के सम्मुख रहो और एक बाबा को याद करते रहो। मुरली सुनने के बाद चलते फिरते भी बाबा को प्यार से याद करना है, क्योंकि याद से अंत मते सोगते हो जाती है। जो बच्चे जितना योगी बनते हैं उन्हें सबका सहयोग प्राप्त होता है, क्योंकि बीज से जब कनेक्शन हो जाता है तो वृक्ष से भी स्वतः ही संबंध जुड़ जाता, सब सहयोगी बन जाते हैं। योगी ही सबका सहयोगी बनता है। जो पुराने संस्कार हैं उनको मेरा कहना, ये भी कमज़ोरी को बढ़ाना है, पुरुषार्थ को ढीला करना है। पुराने संस्कारों को कभी भी मेरा मेरा नहीं कहना। ये रावण की प्रॉपर्टी है, रावण की जायदाद है, इस रावण की जायदाद को हाथ नहीं लगाना, अपने पास भी नहीं आने देना, नहीं तो पुरुषार्थ ढीला हो जाएगा। आज चलते फिरते हम याद करेंगे, मैं सच्चा योगी सहयोगी बच्चा हूँ, मुझे एक की याद में रहना है और एक बाबा मेरा है, बाबा मेरा है, इससे शक्ति मिलती रहेगी। अब सुनते हैं मुरली विस्तार से। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप की श्रीमत है, इस पुरानी दुनिया से अपना मुख मोड़ लो। श्रीमत है, इस पुरानी दुनिया से अपना मुख मोड़ लो। जीवन मुक्ति के लिए तुम दैवी मैनर्स धारण करो। जीवन मुक्ति अर्थात सतयुगी दुनिया के लिए दैवी मैनर्स धारण करो। क्वेश्चन है, कौन से मैनर्स बाप के सिवाय कोई भी सिखा नहीं सकता? कौन से मैनर्स बाबा के सिवाय कोई सिखा नहीं सकता? पवित्र बनना और बनाना यह सबसे बड़ा दैवी मैनर। तुम घर गृहस्थ में रहते पवित्र रहो, ये शिक्षा एक बाप ही देते हैं, दूसरा कोई दे नहीं सकता। तुम बच्चों का बेहद का संन्यास है, तुम इस पुरानी दुनिया को ही बुद्धि से भूलते हो, जानते हो पवित्रता की धारणा से बाकी सब मैनर्स स्वतः ही आ जाते हैं। पवित्रता की धारणा करने से बाकी मैनर्स स्वतः ही आ जाते हैं। गीता आज अंधेरे में है इंसान। ओम शांति।
बच्चों ने गीत की एक लाइन सुनी, एक तरफ है सारी दुनिया भक्ति मार्ग वाले, दूसरी तरफ हो तुम बच्चे ज्ञान मार्ग वाले। वो भक्ति की सीढ़ी चढ़ते रहते हैं, तुम बच्चे ज्ञान की सीढ़ी चढ़ते हो, भक्ति की सीढ़ी उतरते हो। बच्चे जानते आधा कल्प से भक्ति की सीढ़ी चढ़नी होती, भक्ति भी पहले अव्यभिचारी होती, पीछे व्यभिचारी बनती है। बिल्कुल अंधश्रद्धा में आ जाते, कुछ भी नहीं समझते। गाते भी हम अंधियारे में हैं, सतगुरु बिगर घोर अंधियारा। गुरु तो यहाँ बहुत है, अब सच्चा गुरु कौन है? साधु संत महात्मा भगत आदि सब साधना करते हैं अथवा याद करते हैं, शास्त्र वेद उपनिषद आदि पढ़ते, फिर भी कहते भगवान जब आए तब आके हमारी सदगति करे। सदगति दाता को ही पतित पावन कहते हैं। अब तुम बच्चे घोर अंधियारे में नहीं हो, इस समय आप घोर अंधियारे में नहीं हो, तुम ज्ञान की रोशनी में आए हो। पतित पावन बाप को जानते हो, उनको याद करते हो। जितना जो बच्चा याद करता है, ज्ञान की धारणा करता है, उतना उसका अज्ञान अंधियारा विनाश हो जाता है। जितना जो बच्चा याद करता है, ज्ञान की धारणा करता है, उतना उसका अज्ञान अंधियारा विनाश हो जाता है। अब रोशनी में ले जाने वाला एक ही बाप है, ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, कोई सुरमा नहीं, ये ज्ञान की बात है। ज्ञान के साथ योग भी रहता है। जरूर जो मनुष्य भक्ति सिखाते हैं तो उससे भी योग रहता है। अब तुम बच्चों का बुद्धियोग लगा हुआ है निराकार परम पिता परमात्मा के साथ। तुम्हारे में भी नंबरवार हैं, और कोई मनुष्य मात्र का परम पिता परमात्मा सर्वशक्तिवान के साथ योग है नहीं, सिवाय तुम बच्चों के। इस समय आपका योग परम पिता परमात्मा के साथ है और किसी का योग है नहीं। तुम्हें बाप से और मुक्ति, जीवन मुक्ति से योग लगाना होता। जीवन मुक्ति के लिए मैनर्स बहुत अच्छे चाहिए। इस समय सबके मैनर्स आसुरी हैं। परम पिता परमात्मा के भी गुण गाए जाते। मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, सत्य है, चैतन्य है, आनंद का सागर है, ज्ञान का सागर है। बाबा की महिमा है ये। मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, सत्य है, चैतन्य है, आनंद का सागर है, ज्ञान का सागर है, पवित्रता का सागर है, फॉरएवर।
उनका ये पद अविनाशी है और कोई मनुष्य का ये अविनाशी पद हो ना सके। भले अब तुम ज्ञान का सागर, पवित्रता का सागर बनते हो, परंतु लिमिटेड बनते हो। बाबा कहते मैं अनलिमिटेड हूँ, तुमको अनलिमिटेड बना नहीं सकता, नहीं तो फिर सृष्टि का खेल कैसे चले, चौरासी जन्म कैसे भोगेंगे, तुम फॉर एवर नहीं बन सकते हो। समझने योग्य बात, बाबा फॉर एवर पवित्रता का सागर है, शांति का सागर है। बाबा कहते हैं आप बच्चों की एक लिमिट होती है, मैं आप बच्चों को अनलिमिटेड नहीं बना सकता, नहीं तो फिर खेल कैसे चले। तुमको लिमिटेड बनाता हूँ, 21 जन्मों के लिए बनाता हूँ, 21 पीढ़ी भी लिखा हुआ है। तुम फॉर एवर बनो, ये ड्रामा में कायदा नहीं। मैं तो हूँ ही एवर प्योर, मैं रहता ही हूँ परम धाम में, मेरे पास ज्ञान पवित्रता आदि है ही। तुम भूल जाते हो, इस समय बाबा आकर बच्चों को घोर अंधियारे से निकाल ज्ञान योग से पवित्र बनाते हैं। बाबा घोर अंधियारे से निकाल हमें पवित्र बनाते हैं और कोई ऐसा कह ना सके कि मैं परम धाम से आया हूँ, अब मुझे याद करो। ये मेरे महावाक्यों की कोई कॉपी नहीं कर सकता। मैं परम धाम से आया हूँ, मुझे याद करो, ये महावाक्य शिव बाबा के हैं और कोई इसकी कॉपी नहीं कर सकता। मैं आता ही हूँ तुम बच्चों को 21 जन्मों के लिए राजाओं का राजा बनाने, तो बनना चाहिए ना। मैं राजाओं का राजा बनाने आता हूँ तो बनना चाहिए ना। बनेंगे भी वो जो कल्प पहले बने हैं। जानते हो कितने बच्चे पवित्र बनते हैं, कितने अजामिल जैसे पापी बन जाते, कितने अशुद्ध मैले बन जाते। बाबा को आकर मैले कपड़े साफ करने होते हैं। आत्मा ही मैली बनती है। आत्मा को समझाते हैं तुम्हें माया ने कितना मैला बनाया। सिर्फ एक जन्म की बात नहीं, ये जन्म जन्मांतर की बात है जो आत्मा को साफ करने के लिए लक्ष्य सौंप देता हूँ। बाबा आते हैं, लक्ष्य की स्मृति दिलाते हैं, मुझे याद करो तो तुम्हारी आत्मा जो बुझी हुई है वो योग से जग जाएगी। जितना जितना मुझ बाप को याद करेंगे जोत जगती जाएगी। स्मृति दिलाते हैं, तुमको हमने स्वर्ग में भेजा था, माया ने मैला बना दिया। बाबा कहते मैंने आपको स्वर्ग में भेजा था, माया ने आपको मैला बना दिया, फिर मैं तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनाने आया हूँ। मैं इस ब्रह्मा तन से शिक्षा दे रहा हूँ। आत्मा से बात करते हैं, हे बच्चे लौकिक बाप की विस्मृति करो, लौकिक बाप को भूल जाओ, दे सही दे के सब संबंधों को भूलकर मुझे अपने बाप को याद करो, तुम्हारी आत्मा साफ होती जाएगी। बाबा कहते देह देह के संबंध इन्हें भूलो, मुझे याद करो, आपकी आत्मा साफ होती जाएगी। फिर तुम्हें शरीर भी भविष्य में नया मिलेगा। फिर तत्ववादी सब नए सतो प्रधान हो जाते हैं। बाबा कहते हैं इस पुरानी दुनिया को भूलते जाओ।
मुझे याद करो तो तुम मेरे पास आकर फिर स्वर्ग में जाएंगे। ये पुरानी दुनिया है, इसमें कोई चीज़ बनाते हैं तो उस पर नया नाम रख देते हैं, जैसे नई दिल्ली पुरानी दिल्ली कहते हैं, परंतु दुनिया तो पुरानी है ना। अब तुम बच्चों का इस पुरानी दुनिया से बुद्धियोग बिल्कुल हट जाना चाहिए। इस पुरानी दुनिया से बुद्धियोग बिल्कुल हट जाना चाहिए। हम आत्माओं का स्वीट होम व निर्वाण धाम है, वहाँ जाना है। अपने को आत्मा निश्चय करना पड़े। बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो चिंतन करेंगे, क्या फ़ायदा होगा? बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो अंतमते सुगति हो जाएगी। मनुष्य जो अनेकों को याद करते हैं, कोई किसी गुरु को, कोई कृष्ण को, कृष्णादि कहाँ गए कोई नहीं जानते। ये नहीं समझते कि पुनर्जन्म में सबको आना है। ये रस्म रिवाज सृष्टि के आदि से चली आती। सतयुग आदि में देवी देवताएं हैं, जरूर पुनर्जन्म वहाँ से शुरू हुआ होगा। पहले पहले है श्री कृष्ण फर्स्ट पवित्र मनुष्य, उनकी महिमा जास्ती है। लक्ष्मी नारायण की इतनी नहीं है, क्योंकि बच्चे पवित्र सतो प्रधान होते हैं, तो महिमा बच्चों की गाई जाती। कृष्ण की बहुत महिमा है, परंतु ये नहीं जानते कि कृष्णपुरी है कहाँ। बैकुंठ कहते ही भी हैं सतयुग को, फिर पता नहीं कृष्ण को द्वापर में क्यों कह दिया। वही चीज़ दूसरे नाम रूप देश में आ ना सके, वही नाम रूप दूसरे जन्म में हो नहीं सकता। श्री कृष्ण सतयुग में था, तुम जानते हो ये जगत अम्बा जगत पिता जाकर लक्ष्मी नारायण बनते हैं। ये जगत अम्बा जगत पिता भविष्य में क्या बनेंगे? श्री लक्ष्मी श्री नारायण। सतयुग को कृष्णपुरी कहा जाता, अब है कंसपुरी। ये सब आसुरी नाम है। वहाँ थे दैवी संप्रदाय, यहाँ है आसुरी संप्रदाय। बाबा बैठ बच्चों को संगम पे समझाते, वो बाप है रचयिता, उसे कहा जाता मनुष्य सृष्टि का बीज रूप। अब तुम बच्चे बाबा के साथ योग लगाते रहो। देखते हो बाबा मैले कपड़ों को सटका लगाते हैं, कोई तो फट जाते हैं, कोई टूट पड़ते हैं, कोई बहुत मैले अजामिल जैसे पापी हैं जो बिल्कुल धारणा नहीं होती। बाबा कितनी अच्छी बातें समझाते। मीठे लाडले बच्चे, मुझ मोस्ट बिलव्ड बाबा को याद करो, मुझ बहुत प्यारे बाबा को, अति प्रिय बाबा को प्यार से याद करो, मोस्ट बिलव्ड सुखधाम को याद करो। ये भी तुम जानते हो, दुनिया में किसी को पता नहीं। यह अति दुख धाम। मनुष्य त्राही त्राही करते हैं, एक दो को मारते रहते हैं, फिर कहते हैं भगवान रक्षा करो, ये जरूर मुख से निकलेगा। बाबा तो लिबरेटर है, तुम जानते हो। बाबा ही हम बच्चों को इन पर्टिकुलर और सबको इन जनरल सुख धाम में ले जाने के लिए। तुम बच्चों में भी नंबरवार हैं जिनको ये नशा है। ये पढ़ाई कम नहीं, पढ़ाते भी देखो किसको हैं।
अजामिल जैसी पाप आत्माओं को पढ़ाकर स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। बड़े से बड़े पापी का नाम गाया हुआ है अजामिल। बाबा उन्हें पढ़ाकर स्वर्ग का मालिक बनाते। तमो प्रधान तो सब हैं, उनको सतो प्रधान दुनिया में ले जाना पड़ता। बच्चों को बार बार समझाते, यहाँ दैवी गुण धारण करो। बार बार कहते हैं बाबा दिव्य गुण धारण करो। यहाँ तुम्हें एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में है। ये पवित्रता के मैनर्स कोई भी नहीं सिखाते। पवित्र बनो बनाओ, ये मैनर्स बाबा ही सिखाते और कोई नहीं। सन्यासी तो घर बार छुड़वाते हैं। यहाँ बाबा कहते घर बार नहीं छोड़ना, तुमको तो इस पुरानी दुनिया को छोड़ना है। वह हद का सन्यास, यह है बेहद का सन्यास। उन सन्यासियों को भी कितना मान मिलता है। साधु समाज गवर्नमेंट को भी राय देते। आगे चलकर सन्यासी आदि भी तो माताओं के चरणों में गिरेंगे। माताओं बिगर उनका उद्धार नहीं हो सकता, क्योंकि तुम नॉलेज देते हो। बाकी चरणों में गिरने की बात नहीं। हाँ, कोई नमस्ते व राम राम करते हैं तो रिस्पॉन्ड तो देना ही होता है। बाबा भी कहते बच्चे नमस्ते, मैं तुम बच्चों को अपने से ऊंचा बनाता हूँ। बाबा नमस्ते करते हैं, मैं तुम बच्चों को अपने से ऊंचा बनाता हूँ, तुमको ब्रह्मांड और सृष्टि दोनों का मालिक बनाता हूँ और मैं वानप्रस्थ में चला जाता हूँ। परंतु तुम्हें श्रीमत पे चलना पड़े, इस पुरानी दुनिया से मुख मोड़ना पड़े। श्रीमत पे चलना पड़े, पुरानी दुनिया से मुख मोड़ना पड़े। राम रावण और सीता का खिलौना है ना, सीता रावण को पीठ कर देती है, राम को मुंह कर देती है। श्री कृष्ण का भी चित्र है, नरक को लात मार रहा है और स्वर्ग का गोला हाथ में है। बाबा बहुत अच्छी रीति समझाते हैं, परंतु विरला व्यापारी ये व्यापार करें। बाप को अपना पुराना तन मन धन दे, नया ले, ये बड़ा फर्स्ट क्लास इंश्योरेंस है, बहुत अच्छा इंश्योरेंस है ये। बाबा कहते तुम अपनी आत्मा पवित्र बनाएंगे तो शरीर भी पवित्र मिलेगा, फिर तुम स्वर्ग की राजाई करेंगे। इसलिए उनको सौदागर जादूगर कहते हैं। पतित को पावन बनाना ये ईश्वरीय जादूगरी कहेंगे ना। पतितों को पावन बना देना ये ईश्वरीय जादूगरी है। बाबा कहते हैं नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाऊं, कैसा फर्स्ट क्लास जादू है। इसमें प्राप्ति बहुत है। नरकवासी को स्वर्गवासी बना देने से प्राप्ति बहुत है। बाबा कहते हैं राजाओं का राजा बनो, फॉलो करो। बाप बैठे हैं ना, ये अदर कुमार है, मम्मा कुंवारी कन्या है, तो फॉलो करना पड़े। वर्षा बाबा से मिलना है। तुम कहेंगे हम भाई बहन बाबा से वर्षा लेते हैं। वैसे तो लौकिक रीति बहन को वर्षा नहीं मिलता, भाई को वर्षा मिलता है। यहाँ तो तुम सबको मिलना है, क्योंकि तुम सब आत्माएं हो ना। बाबा कहते तुम सबको मेरे पास आना है, फिर तो ये भाई बहन का नाता भी टूट जाएगा।
वहाँ है बाप और बच्चों का नाता निर्वाण धाम में, इसलिए कहते हैं वी आर ऑल ब्रदर्स. वहाँ पर तो केवल बाबा और बच्चे ही हैं मूल वतन में। अगर ईश्वर को सर्वव्यापी कहें फिर फादरहुड हो जाता है। इस सर्वव्यापी के ज्ञान ने कितना नुकसान कर दिया। अब तुम बच्चे बाप की याद में हो, तुम बच्चों के पास बाप की याद है। बाबा को याद करने में मेहनत जास्ती है। ऐसे भी नहीं तुम्हें कोई निष्ठा में बिठाए, तुम्हें तो लक्ष्य मिला हुआ है। यहाँ तो तुम मुरली सिर्फ बैठ सुन, सुनाते हो, योग तो तुम्हारा सदा रहता है। मुरली सुनी फिर चलते फिरते याद में रहना है। हम यात्रा पे जा रहे हैं, जितना हो सके याद में रहना है। आठ घंटा सर्विस करो, वो भी छूट है, बाकी टाइम देना है। मूल बात है पवित्रता की। जानते हो ये है कांटों का फॉरेस्ट, ये कांटों का जंगल है। एक दो को कांटा लगाते रहते। बाबा कहते श्रीमत पे चलो। शिव बाबा भी बात करते हैं, ब्रह्मा बाबा भी बात करते हैं, परंतु तुम जानते हो शिव बाबा हमें पढ़ाते हैं, तुम स्टूडेंट्स हो। कहते वो हमारा बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। बाबा से हमारे सभी संबंध हैं, मुख्यतः बाबा बाप, टीचर, सतगुरु हैं। गारंटी करते तो मैं वापस ले जाऊंगा, ऐसे कोई गारंटी कर ना सके। ये बाबा ही कहते गॉड फादर ही सुख देने वाला धर्म स्थापन करते हैं। उस बाप को कोई जानते नहीं। अगर बाबा को जाने तो बाबा की प्रॉपर्टी को भी जान जाए। कोई बाबा को जाने तो बाबा की प्रॉपर्टी को भी जान जाए। बाबा से जो स्वर्ग का वर्षा मिलता है, बाबा के जो गुण हैं, उन सबको भी जान जाए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार। पहले पॉइंट है, एम ऑब्जेक्ट को सदा सामने रख दैवी गुण धारण करने हैं। सतो प्रधान दुनिया में चलने के लिए पवित्रता के मैनर्स अपनाने हैं। बुद्धि से बेहद का संन्यास करना है। मोस्ट बिलव्ड बाबा को अपने सुख धाम को याद करना है। इस दुख धाम से बुद्धि का योग निकाल देना है। ये दुख धाम है, इससे अपना बुद्धि योग निकाल देना है। वरदान है, एक बाप से योग रख सर्व का सहयोग प्राप्त करने वाले सच्चे योगी व सहयोगी भव। एक बाप से योग रख सर्व का सहयोग प्राप्त करने वाले सच्चे योगी व सहयोगी भव। जो जितना योगी है उतना उसे सबका सहयोग अवश्य प्राप्त होता है। योगी का कनेक्शन अथवा स्नेह बीज से होने के कारण स्नेह का रिटर्न सबका सहयोग प्राप्त हो जाता है। तो बीज से योग लगाने वाला, बीज को स्नेह का पानी देने वाला सर्व आत्माओं द्वारा सहयोग रूपी फल प्राप्त कर लेता है, क्योंकि बीज से योग होने के कारण पूरे वृक्ष के साथ कनेक्शन हो जाता है। बीज से योग होने के कारण पूरे ही वृक्ष के साथ कनेक्शन हो जाता है। बीज शिव बाबा, अगर उससे आपका बुद्धि योग ठीक है तो बाकी सब आपके सहयोगी बन जाते हैं। इसलिए बीज रूप बाबा को बहुत प्यार से याद करना है। स्लोगन है, पुराने संस्कारों को मेरा कहना अर्थात पुरुषार्थ को ढीला कर देना। पुराने संस्कारों को कभी मेरा नहीं कहना, अगर मेरा मेरा कहते तो ढीले हो जाते हैं। आज हम अभ्यास करेंगे, मेरे सभी संबंध एक सर्वशक्तिवान से हैं।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने। उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।